Hello friends, welcome to my YouTube channel. आज का वीडियो में हम swing trading strategy डिस्कशन करेंगे। example के साथ हम swing trading strategy and setup discussion करेंगे। एंड example के लिए हम रिसेंट एक ट्रेड डिस्कशन करेंगे। एंड वीडियो से आपको ये एक लर्निंग मिलेगा कि एक रेफरेंस मिलेगा कैसे हम Swing trading करते, कैसे हम Swing trading के लिए stock selection करते, कैसे ट्रेड को एग्जीक्यूशन करते, तो उसका एक आपको डिटेल रेफरेंस मिलेगा, एक example आपको मिलेगा। तो डिस्कशन के लिए पहले हम ट्रेड डिटेल्स देखेंगे। हम रिसेंटली एक ट्रेड लेंगे तो उसमें हमारा क्या बाइंग प्राइस था, क्या सेलिंग प्राइस था एंड कितने क्वांटिटी पे हमने ट्रेड लिया वो देखेंगे। सेकंड देखेंगे हम इन्वेस्टमेंट अमाउंट, कितना कैपिटल हमने डिप्लॉय किया पर्टिकुलर ट्रेड में, हम कितना capital deploy किया वो देखेंगे। एंड थर्ड हम प्रॉफिट एंड लॉस देखेंगे, परसेंटेज टर्म में हम कितना प्रॉफिट या लॉस जनरेट किया, पर्टिकुलर ट्रेड में हम कितना प्रॉफिट या लॉस जनरेट किया वो देखेंगे। एंड फोर्थ हम ट्रेड लॉजिक देखेंगे, ट्रेड के पीछे हमारा क्या लॉजिक था, कौन सा setup के ऊपर हमने ट्रेड लिया वो डिटेल हम डिस्कशन करेंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, पहले हम ट्रेड डिटेल्स देखते हैं। एंड ट्रेड डिटेल्स के लिए डायरेक्टली हम कंसोल पे जाके देखेंगे। तो यहाँ पे देखिए हमारा सेगमेंट EQUITY था, EQUITY रखेंगे, यहाँ पे हम रिलायंस रखेंगे, यहाँ यहाँ पे हम सिंबल पुट कर देते हैं, जो भी हमारा example रहेगा वो स्क्रिप्ट का नाम यहाँ पे पुट करते हैं। एंड देखिए फ्रेंड्स, ये सिर्फ हम एनालिसिस के लिए, मतलब लर्निंग के लिए हम डिस्कशन कर रहे हैं, ये कोई रिकमेंडेशन नहीं है, जस्ट हम एनालिसिस पर्पज से ये डिस्कशन कर रहे हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे हमारा वो ट्रेड डिटेल्स आ जाएगा। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, हमारा ट्रेड डिटेल्स आ गया। तो ये ट्रेड में हमारा स्टॉक था, देखिए यहाँ पे आपका नाम आ गया, सिंबल आ गया। एंड क्वांटिटी देखिए यहाँ पे हमारा क्वांटिटी आ गया। एंड जो हमारा बाइंग प्राइस था, एवरेज बाइंग प्राइस था, ये चार्ट पे भी हम डिस्कशन करेंगे फ्रेंड्स, कौन सा लेवल पे हमारा entry था, एग्जिट था, वो हम चार्ट पे आपको ज़्यादा क्लियर होगा, तो वो पॉइंट भी हम डिस्कशन करेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, ये 462.86 हमारा एवरेज बाइंग प्राइस था। एंड एवरेज सेलिंग प्राइस था देखिए फ्रेंड्स हमारा 509.95 के आसपास हमारा एवरेज सेलिंग प्राइस था। एंड इन्वेस्टमेंट अमाउंट देखिए लगभग हमारा 84,000 के आसपास हमारा, मतलब 84 के के आसपास हमारा इन्वेस्टमेंट अमाउंट था। एंड नेट प्रॉफिट यहाँ पे आप देख पाएंगे 8.5 के के आसपास हमारा नेट प्रॉफिट था। एंड परसेंटेज टर्म में अगर आप रिटर्न देखेंगे तो 10.17% के आसपास हमारा रिटर्न हो जाता है। एंड यहाँ पे आप ब्रेकडाउन पे भी आप डिटेल्स देख पाएंगे ट्रेड। यहाँ पे देखिए हम आपका होल्डिंग पीरियड भी आप देख पाएंगे। मैंने जुलाई मंथ से मैंने ये ट्रेड बिल्ड करना स्टार्ट किया था, तो यहाँ पे आप देख पाएंगे, देखिए बाइंग किया मैंने ऐसे, बाद में देखिए मैंने ये मंथ में सितंबर मंथ में मैंने ये सेलिंग किया, तो यहाँ पे आपको देख पाएंगे, आप सेलिंग देख पाएंगे आप।
तो ये तो हो गया फ्रेंड्स हमारा ट्रेड डिटेल्स। तो चलिए फ्रेंड्स अभी हम setup डिस्कशन करते हैं। एंड setup देखिए फ्रेंड्स, हमने डेली टाइम फ्रेम पे ही setup अप्लाई हुआ था, तो डेली टाइम फ्रेम पे हम चार्ट को एनालिसिस करेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे एक रेंज फॉर्मेशन हुआ था एंड यहाँ पे एक ब्रेकआउट हुआ था। देखिए फ्रेंड्स ये लेवल पे, एंड ये लेवल आता है अराउंड 450 के आसपास, 450 के आसपास। तो इसके ऊपर हमारा entry था। जैसे यहाँ पे ब्रेकआउट हुआ फ्रेंड्स 450 का जैसे ब्रेकआउट हुआ तो ये लेवल पे हमने पोजीशन बनाना स्टार्ट किया। हमने कुछ ऊपर भी बाई किया, कुछ नीचे भी बाई किया, तो ऐसे हमने एवरेजिंग कर किया। एंड एवरेजिंग जो हमारा बाइंग प्राइस था वो 460 के आसपास था, जैसे हमने आपको uh, दिखाया प्रीवियसली। तो यहाँ पे हमारा बाइंग था, ये लेवल पे बाइंग प्राइस था। एंड stoploss देखिए फ्रेंड्स, ये जो हमारा ब्रेकआउट था 450, तो 450 के नीचे हमारा stoploss था अराउंड, ये लेवल पे हमारा stoploss था अराउंड, देखिए फ्रेंड्स फोर, फोर फोर्टी के आसपास हमारा stoploss था। यहाँ पे हमारा stoploss था फ्रेंड्स फोर फोर्टी, फोर फोर्टी के जस्ट नीचे हमारा stoploss था। एंड एवरेज बाइंग प्राइस 460 के आसपास था, जैसे हमने डिस्कशन किया। एंड ये लेवल पे देखिए फ्रेंड्स हमने प्रॉफिट बुकिंग किया, 500 के जस्ट ऊपर हमने प्रॉफिट बुकिंग किया। एंड जैसे हमने आ, दिखाया आपको 10% के अराउंड हमने ये ट्रेड में प्रॉफिट बुकिंग किया। एंड होल्डिंग पीरियड देखिए फ्रेंड्स लगभग दो महीने का हमारा होल्डिंग पीरियड था, तो दो महीने में हमने ये ट्रेड से टेन परसेंट का ROI जनरेट किया, रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट हमने जनरेट किया, टेन परसेंट के आसपास हमने रिटर्न जनरेट किया। तो फ्रेंड्स ये ट्रेड का अगर आप रिस्क टू रिवार्ड कैलकुलेट करेंगे तो 20 पॉइंट का हमारा stoploss था, रिस्क था हमारा 20 पॉइंट का, तो उसके अगेंस्ट पे हमने प्रॉफिट बुकिंग किया अराउंड 50 पॉइंट का हमने प्रॉफिट बुकिंग किया, क्योंकि हमने 460 पे परचेस किया था एंड 509 के आसपास हमने सेलिंग किया। तो लगभग देखिए फ्रेंड्स 50 पॉइंट का हमने प्रॉफिट बुकिंग किया, ट्वेंटी पॉइंट के अगेंस्ट पे हमने 50 पॉइंट का प्रॉफिट बुकिंग किया। तो more than one is to two का हमने रिस्क टू रिवार्ड मेंटेन किया ये ट्रेड में, वन इस टू टू का हमने प्रॉफिट बुकिंग किया। तो फ्रेंड्स ये तो था हमारा कंप्लीट ट्रेड डिटेल्स, हमने example के साथ डिस्कशन किया। तो आई होप फ्रेंड्स आपको वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा। वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा। Thank you for watching, मिलते फिर नेक्स्ट वीडियो में।